स्वागत है आप सभी का LKB News पर रमेश विधुडी और दानिस जो बहुजन समाज पार्टी के अमरोहा से सांसद है को और दानिस अली इन दोनों के बीश जो तलखिया संसद में देखी गई वह भले ही संसद की कारवाई से अटा दी गई हो लेकिन आम जन्द इसकी चर्चाए कर रहा है तो इसी पर चर्चाए के लिए लोकेश सलारपुरी जी हमारे साथ मुझूद है जो भरते जंदा पार्टी के सांसद रमेश विधुडी दोवारा सदन में कहा गया उसको लेकर इनकी क्या राय है हरां की लोक सबस्पीकर दोवारा उसको सदन की कारवाई से हटा दिया गया सिर्ब से पहले तो लोकेश जी आपका स्वारत है पक्रत है ये तो शरमनाख एक सथम्न कह सकता हम और संसदेत हास की सबसे शरमनाख गटनाओं से एक घटना ये परसो की घटना है जो संसद में हुई है इसे या नि हमारी संसद की जो ऐक संवां था पुरी दुनिया में लोकतंतर नाकिला में कुछ नहीं कह सकता है यह जो भासा सदन के पटल पर यूज़ कि गई सामानी तोर पर तो यह हर जंगे सुनने को मिलती है जिस तरह का माहूल इस समय है उसमें हर जंगे इस पाद को लेकर चर्चाए होती है चलता रहता है लेकिन सदन के पटल पर यह हैं बात कहना गोर अपमान जरथा सतन का अपमान है संसदों का अपमान है हमारे पुरी लोगता दिलो अपमान है तो क्या अब मुझे लगता है भाजपा इस पूरे मर्ष्ट को वहाँ ले आई कि जहाँ ये भाजपा आम हो जाएगी आम जंदता इस दरा से मैं खड़ा देश के सामने क्या भाजपा अपने सांसदों को यही सला दे रही है यही सिख्सा दे रही है या उनको इंक्रेज कर रही है कि भई ऐसा करो इस तरह की भाजपा बोलो यानि आप देश का पूरा महावल को एक बहुत खतरनाक जगे ले जाना चाहते है इस पर रोक लगनी बहुत जरूरी है बहुत जरूरी है इस तरह की गट्राओं पर रोक लगाए जाए और मैं तो मांग करता हूँ भाजपा से मांग करता हूँ आलगि भाजपा इसा करेगी नहीं इन्हें इनामी में लगा ऐसा इनका अस्तर पहतियास रहा है इस तरह के सांसोदों को निसकासित होना चाहिए और उनके खिलाब जो भी कानूनी कठोरतम कारवाई वो होनी चाहिए सरमनाक चीज आईए तो देश की राजनात सिंग एक मास्टर स्ट्रोक खिल गए उननों कुछ नहीं किया कोई से खिलाब कारवाई जब तक नहीं हुए थी राजनात सिंग ने अपने तब से पहले करें माफी मांग लिए यानि मजबूर कर दिया कि पूरी बास्पा माफी मांगे तो कि एक बड़ा लीडर है जाजनात सिंग भाजपा का अगर माफी मांगे इसका में तो कुछ गलत हुआ है उन्होंने प्रू कर दिया कि गलत हुआ है अब भाजपा इस जाल से कैसे बचेगी मजबूरी है भाजपा की कि इस पर कारवाई करनी पड़ेगी लेकिन क्या कार कि जब वो यह बात कह रहे थे पीछे दो भाजपा के संसत बैठे वी ती जिनमें एक थे हर्षवर्दन जी वह हस रहते बेसर्मी के साथ एक दूसरे संसत थे वह भी मुस्क्रा रहे थे अपने जो हमेशा कभी हसते देखे नहीं गए आज की तारिक में वह हस रहते हमारे प पुरा-पुरा सिस्टम ही खराब है इस तरह की चीजों के लेकर के यह बहुत इनकी विचारदार बहुत किलियर नहीं वह गट्या विचारदार है यानि कहीं न कहीं जो उनके साथ बैटे सांसदों का समरसन था क्योंकि आपको ऐसा लगता है अगर आप को गलत बात करें द उनके देश की चिंता होती तो उनको तुरंट रोकते उनको बैठाते करने क्या बत्तिमीजी कर रहे हो अगर हमारे कहीं हम बैठे हो कि जगडा हो जाए हम किसी के परतिकों गलत बैबार करते तो चार आज भी रोकते क्लाने यह गलत बात है ऐसा नहीं करना संसद में क्या थ आप लगातार इस्तेमाल कीजिए गलत था उस वक्त की कारवाई जो चल रही थी लोकसमा की तो जो कुर्सी पर थे स्पीकर के भूमीगा में जो थे वो कॉंग्रेस के सांसद हैं उनको किस तरह से देखते हैं मैं उनको संदेगल आप देना चाहूंगा तरसल वो साउथ के ह समझ नहीं है यह कह क्या रहे उन सब्सक्राइब हुरे होता उथ तो गवारे हो जरूठ का तो उनके वहबार होताम जरूर लुक evolves संदेगल आप दिया जा सकता मैं दे सकता हूं कि वह समझ नहीं पार तो क्या रहा है यानि वह यह नहीं पताता रहें वह उनको गरते बीच में लगा बीच में नहीं करने देना चाहिए उनको बिठाने के लिए अगर वह समझते के यह में दोड़ी सब क्या इस्तिमाल करते शाद ऐसा ना होता मेरी अपनी राही है मेरा मानना यह तो इसका राजवीतिक असर राहूल गांधी और अखिलेशादव भी लेना चाहते हैं वह भी लागातार अखिलेशादव ने तो समाजवादी पार्टी के पर पोस्ट की कि यह जो भार्चे जन्ता पार्टी की सरकार है यह पीडी ए यानि पिछड़ा गलीत और अलप संख्या को पसंद रहेंगर सही तो कहा है सच में ऐसा है भी जो बीचेपी की पूरू आईडियल योजी है वो सारे ही गलीतों पिर पिछड़ों के खिलाप है तो यह मान के चलता हूं कि मुस्लिम इनका पावराहूस है कि तरह इस्तेमाल करते हैं यह बीस क्रोड मुस्लमानों को गाले देते हैं उनके नाम पर सो क्रोड हिंदों को डराते हैं और बीस और दोतों की घरानों को यह लाप पहुंचाते हैं इनके आईडियलोजी तो यह ह इन्यों दलित पिछडों के सम्मान, उनको उत्थांसत कोई लेना देना नहीं है, अगर ऐसा होता, तो आपने कभी ध्यान दिया, भाजपा कोई समानता की बात नहीं करती है, भाजपा समरस्ता की बात करती है, और समरस्ता में क्या होता है, संसद में आपने परसों देख लिय यह इनकी समरस्ता है कि एक सांसत दूजरे सांसत को गालिक अफ्तार की बाद इस्तिमाल करेगा अगर यही समरस्ता है तो भाहिया ऐसे समरस्ता की हमें जरूत नहीं है रवेश विधुड़ी जी का सोसल मीडिया पर जो विपक्सी है वो लगातार कह रहे हैं कि गुर्जर समाज से इस तरह की भासा किस्तमालों पूरे गुर्जर समाज को टार्गेट कर रहे हैं उसको लेकर क्या करेंगे मैं कर बहुत सर्मिंदा हुआ एक चैनल में में डिवेट देख रहे था वहां चैनल एंकर ने कहा है कि नहीं यह विरादरी तो है वीचल अफेंडर है हम अपने आंदोले चलाते हैं गुजर विरादरी बहुत सारे लोग चलाते है माहा हम इसी बात का हमारे विदुड़ी क क्यों का जाता है और विदुड़े के सब्यान से वह चीज़े बारत पब्लिक प्लेटफारम पे आई अगर एक एंकर कह रहा है कि गुजर है विचल अफेंडर है इसके नाम पर कह रहा है एक विरमेश विदुड़ी के लिए ऐसा तो नहीं हमारे सारे सांसद ऐसे हैं हमारे है सांसद पर्दिप चौदरी भी रहे है यह रहे हैं राम चंदर भी कल रहे है एक लंभा इतियास गुजर के सांसद का फिलाल कहीं सारे सांसद मलूग नागर है करशन पाल जी है का आपने देखा कि इसका अभी कि इतनी गलत हरकत करते हैं एक रमेश वीदुड़ी आथतन किसी का आपने ऐसा कभी सुना ही नहीं दिया होगा एक रमेश विदूड़ी जो आदतन इस तरह की चीज़े करता है उसके बहुत सारे ब्यान है एक बारत मुझे आद है दिली में कुई राम लिला कमीटी का प्रवाम था वहां उन्होंने इसको 20 प्रवाम में कहा था ठीक नह हमें जरुत में माफी चाहते है या वह घ्लती जो है वह एक गात रूप से रवेस्वी दूड़ी की है या भारती जंता पाट्टी का इगुर्जर समाज का कोई इंवॉल्मेंटरी नहीं बहुत गलत कर दिया लेकिन उसमें वह गुजर सांसद है एक भाजबा के आईडियो जी भाजबा ऐसे लोगों को हमेशा ही आगे बढ़ाती है उनको परतोशिक देती है उनको इनाम देती इस तरह के लोग इनकी जरौत है पर्देप चोधरी कितने सों में कितने अच्छे व्यवार के वेक्ति हैं कुल मिलाकर आप मानते हैं कि रमेश व्यूरी का यह है वेक्टिकत मामला है जो उनको ने कहा कारवाई को लेकर क्या कहें मैं इसे पहले कॉम्बो मानता हूं दरसले रमेश वी दूड़ी आग्टने से और भाजपा के आइडिलोजिस से मैच करती है तो यह कॉम्बो पैक बन गया इसका रिचल्ट यहीं आना था यहीं भारते जंदा पार्टी और रमेश वी दूड़ हाँ हाँ बिल्कुर तो इस चर्चित मुद्धे पर आपने लोके सलार पुरी जी की राई को सुना आगे क्या अपडेट के लिए भी बने रही